नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam class study में। लगातार आपके लिए RRB NTPC भर्ती परीक्षा 2024-25 के लिए gk GS के टॉप 40 प्रश्न लेकर के आता हूँ, जो आपके एग्जाम पैटर्न पर आधारित होते हैं। तो इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर के एंड तक फुल वॉच करना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं कर रखा होगा तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लगातार आपके लिए RRB NTPC भर्ती परीक्षा के लिए gk GS के बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न कराए जाएंगे, जो आपके एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आपके सामने कि पेशावर का दूसरा नाम क्या है? तो आपको दूसरा नाम बताना। तो पेशावर का जो दूसरा नाम है वो पुरुषपुरा है, यानी एक का ए ऑप्शन राइट आंसर है हो जाएगा। दूसरा प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि अरुण का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो कौन सा है? तो अरुण का जो सबसे बड़ा उपग्रह है वो टाइटेनिया है, यानी दो का सी ऑप्शन है वो राइट आंसर है हो जाएगा। तीसरा प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि अमेरिका का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो बताओ इनमें से कौन सा है? अमेरिका का जो सबसे बड़ा राज्य है वो आपका टेक्सास, यानी तीन का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। चौथा प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि मेखला चादर किस राज्य का पारंपरिक पोशाक है? तो बताइए कौन से राज्य का पारंपरिक पोशाक है मेखला चादर? चार का आंसर आपको बताना है। तो ये त्रिपुरा का है। किसका है? ये त्रिपुरा का है। चार का सी ऑप्शन है वो राइट आंसर है हो जाएगा। पांचवा प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि तटीय उड़ीसा का प्राचीन नाम क्या था? तो बताओ कौन सा है? तो तटीय उड़ीसा का जो प्राचीन नाम है वो कलिंग है, यानी पांच का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। छठवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि बुद्ध के उपदेशों का वर्णन किसमें है? बताओ किसमें है? तो बुद्ध के उपदेशों का जो वर्णन है वो सुत्त पिटक में है, यानी छह का बी ऑप्शन देने वाले सभी लोगों का राइट आंसर है हो जाएगा। सातवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि लोकपाल का विचार किस देश से लिया गया है? तो बताओ कहाँ से लिया गया है ये लोकपाल का विचार? तो इसे जो लिया गया वो स्वीडन से लिया गया। किनसे? स्वीडन से। सात का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। आठवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि मुस्तफा कमाल पाशा की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? तो बताओ कब हुई थी? तो मुस्तफा कमाल पाशा की जो मृत्यु है वो 1938 में हुई थी। ग्यारह का सी ऑप्शन देने वाले सभी लोगों का राइट आंसर है हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न संख्या नौ है आपके सामने कि जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो कौन से राज्य में स्थित है जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान, ये आपको बताना है। तो ये स्थित है मध्य प्रदेश में। नौ का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा।
दसवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा किस देश से अपनाया गया है? तो बताओ कौन से देश से एकल नागरिकता की अवधारणा ली गई है? तो इसे जो लिया गया वो इंग्लैंड से लिया गया है। दस का डी ऑप्शन देने वाले सभी लोगों का करेक्ट आंसर है हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न आ जाता है कि द्वितीय अशोक किसे कहा गया है? बताओ किसको कहा गया है? तो द्वितीय अशोक ये कनिष्क को कहा गया, यानी ग्यारह का सी ऑप्शन देने वाले सभी लोगों का करेक्ट आंसर है हो जाएगा। बारहवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि हजोंग जनजाति का संबंध किस राज्य से है? तो बताओ कौन से राज्य में यह हजोंग जनजाति निवास करती है? तो इसका जो संबंध है वो त्रिपुरा से है, नहीं मिजोरम से है। बारह का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। तेरहवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि गिरीय कक्षाओं के नियमों की जानकारी किसने दी थी? तो बताओ ये जानकारी किसने दी थी? तो ये जानकारी दी थी जोहान्स केपलर ने। तेरह का ए ऑप्शन देने वाले सभी लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। चौदहवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने, कृष्णदेव राय किस वंश के थे, यानी कौन से वंश से कृष्णदेव राय का संबंध था, ये आपको बताना। तो कृष्णदेव राय इनका जो संबंध था वो तुलुव वंश से था, यानी चौदह का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंद्रहवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि चीन में बॉक्सर विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो चीन में जो बॉक्सर विद्रोह हुआ था ये 1900 में हुआ था, नहीं पंद्रह का ए ऑप्शन देने वाले सभी लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी तो वीडियो को आप लोगों को लाइक करना है और चैनल को आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा होगा तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला सोलहवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने, गोल गुम्बज किस शताब्दी में बनवाया गया था? तो बताओ कौन सी शताब्दी में ये गोल गुम्बज बना था? तो इसे सत्रहवीं शताब्दी में बनवाया गया था। सोलह का डी ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर है हो जाएगा। सत्रहवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? बताओ ये कहाँ पर स्थित है भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य? सत्रह का आंसर आपको बताना। तो ये केरल राज्य में स्थित, सत्रह का बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। अठारहवां प्रश्न है आपके सामने, कौन सी जनजाति दीपावली पर शोक मनाती है? बताओ इनमें से एक ऐसी जनजाति है जो दीपावली को शोक के रूप में मनाती है, तो वो जनजाति है थारू जनजाति। अठारह का सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्नीसवां प्रश्न है आपके सामने, किस वर्ष नेपाल का संविधान अपनाया गया था? तो कब अपनाया गया था नेपाल का संविधान? तो इसे 2015 में अपनाया गया था। 19 का डी ऑप्शन देने वाले सभी लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा।
बीसवां प्रश्न है आपके सामने कि शिया मुसलमानों का पवित्र शहर कलवा करबला किस देश में स्थित है? तो बताओ ये करबला कहाँ पर पड़ जाता है? तो शिया मुसलमानों का जो पवित्र शहर करबला है ये इराक में स्थित है, यानी बीस का बी ऑप्शन है वो राइट आंसर है हो जाएगा। इक्कीसवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने, गंगा को उत्तर से दक्षिण लाने वाला चोल राजा कौन था? बताओ कौन था? तो गंगा को उत्तर से दक्षिण लाने वाले जो चोल राजा थे वो आपके राजेंद्र चोल थे, यानी 21 का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। बाईसवां प्रश्न है आपके सामने कि हेली नेशनल पार्क किस राज्य किस राष्ट्रीय उद्यान का प्राचीन नाम था? बताओ कौन का प्राचीन नाम है, ये आपको बताना है। तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का जो प्राचीन नाम है वो हेली नेशनल पार्क है। बाईस का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या तेईस है कि लक्षद्वीप के लोग कौन सी भाषा बोलते हैं? तो इनमें से एक भाषा जो लक्षद्वीप के लोगों के द्वारा बोली जाती है तो वो भाषा आपकी है मलयालम। तेईस का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। चौबीसवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि भारतीय नागरिकता किस मंत्रालय द्वारा प्रदान की जाती है? तो कौन से मंत्रालय के द्वारा ये भारतीय नागरिकता दी जाती है? तो ये नागरिकता दी जाती है आवास मंत्रालय के द्वारा। चौबीस का सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। पच्चीसवां प्रश्न है आपके सामने, काली और तीस्ता नदियों के मध्य का प्रादेशिक विभाग क्या कहलाता है? तो बताओ क्या कहलाता है? तो काली और तीस्ता नदियों के जो मध्य का प्रादेशिक भाग होता है इसे नेपाल हिमालय कहा जाता है। पच्चीस का सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। छब्बीसवां प्रश्न आ जाता है कि हिटलर जर्मनी का चांसलर किस वर्ष बना था? तो कब बना था? तो हिटलर ये जर्मनी का जो चांसलर बना था ये 1933 में बना था। कब? 1933 में बना था, यानी 26 का सी ऑप्शन देने वाले सभी लोगों का राइट आंसर है हो जाएगा। सत्ताईसवां प्रश्न है कि फिल्म पीएम नरेंद्र मोदी के निर्देशक कौन हैं? तो बताओ कौन है? तो फिल्म नरेंद्र मोदी के जो निर्देशक हैं वो उमंग कुमार है, यानी चौबीस सत्ताईस का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। अट्ठाईसवां प्रश्न है कि सूफी संत के मकबरे को क्या कहा जाता है? तो बताओ क्या कहते हैं? तो सूफी संत के जो मकबरे होते हैं इसे दरगाह कहा जाता है। अट्ठाईस का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है आपके सामने कि द्वितीय विश्व युद्ध कितने वर्षों तक लड़ा गया था? बताओ कितने वर्षों तक लड़ा गया था? तो द्वितीय विश्व युद्ध ये छह वर्षों तक लड़ा गया था, यानी उनतीस का बी ऑप्शन देने वाले सभी लोगों का करेक्ट आंसर है हो जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आ रही होगी, तो प्लीज आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर रखा होगा, नहीं कर रखा होगा तो प्लीज आप लोग कर दीजिएगा और चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लगातार आप लोगों के लिए मैं मेहनत करूँ तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग सपोर्ट कीजिएगा। तीसवां प्रश्न आ जाता है कि भारत के प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग की अध्यक्षता किसने की थी? तो किसके द्वारा ये अध्यक्षता की गई थी? तो भारत के प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग की जो अध्यक्षता की थी वो काका काले काका कालेलकर ने की थी, यानी तीस का सी ऑप्शन राइट आंसर है हो जाएगा। इकतीसवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि संगम युग किसके इतिहास से संबंधित है? तो बताओ कौन से इतिहास से ये संगम युग का संबंध है? तो इसका जो संबंध है वो तमिलनाडु से है, यानी इकतीस का ए ऑप्शन राइट आंसर है हो जाएगा। बत्तीसवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि हिटलर के विस्तारवादी नीति का पहला शिकार कौन हुआ? तो बताओ कौन सा शहर या कौन सा कौन सा शहर हुआ था हिटलर के विस्तारवादी नीति का शिकार? तो ये हुआ था ऑस्ट्रिया, यानी बत्तीस का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तैतीसवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि सिंधु और सतलज नदियों के मध्य का प्रादेशिक विभाग क्या कहलाता है? बताओ क्या कहलाता है? सिंधु और तीस्ता नदियों के जो मध्य का भाग होता है ये पंजाब हिमालय कहलाता है, यानी तैतीस का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। चौंतीसवां प्रश्न के पन्नालाल घोष एक प्रसिद्ध हैं, बताओ पन्नालाल घोष क्या बजाते हैं? चौंतीस का आंसर आपको बताना है। तो पन्नालाल घोष इनका जो संबंध है वो बांसुरी वादक से, यानी चौंतीस का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। पैंतीसवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने कि यंग गर्ल किसकी प्रसिद्ध कृति है? तो बताओ ये किसकी प्रसिद्ध कृति है? तो यंग गर्ल ये जो प्रसिद्ध कृति है ये अमृता शेरगिल की, यानी पैंतीस का ए ऑप्शन राइट आंसर है हो जाएगा। छत्तीसवां प्रश्न आ जाता है कि भारत में साम्यवाद के प्रणेता कौन थे? तो बताओ कौन थे? तो भारत में साम्यवाद इसके जो प्रणेता थे वो थे A M sorry M R Jayakar, यानी छत्तीस का ए ऑप्शन राइट आंसर है हो जाएगा। सैंतीसवां प्रश्न कि सूर्य का व्यास है पृथ्वी के व्यास के लगभग कितना गुना अधिक है? तो कितना गुना अधिक है? तो सूर्य का व्यास ये पृथ्वी के व्यास के लगभग 109 गुना अधिक है, यानी सैंतीस का सी ऑप्शन राइट आंसर है हो जाएगा। अठारहवां प्रश्न आ जाता है कि सॉरी अड़तीसवां प्रश्न आ जाता है कि अठारहवां रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ है? तो कहाँ पर है? तो अठारहवें रेलवे जोन का जो मुख्यालय है वो विशाखापट्टनम में, यानी अड़तीस का बी ऑप्शन राइट आंसर है हो जाएगा। उनतालीसवां प्रश्न कि लोकतंत्र शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो कौन सी भाषा से लिया गया है? तो लोकतंत्र जो शब्द है ये ग्रीक या यूनानी भाषा से लिया गया है। उनतालीस का सी ऑप्शन राइट आंसर है हो जाएगा। चालीसवां प्रश्न है, गांधी जी ने किसको अपनी माँ कहा था? बताओ किसको कहा था? तो गांधी जी ने अपनी माँ यह भगवत गीता को कहा था। चालीस का सी ऑप्शन राइट आंसर है हो जाएगा। इकतालीसवां प्रश्न कि शिवाजी का राज्याभिषेक किस वर्ष हुआ था? तो कब हुआ था? तो शिवाजी इनका जो राज्याभिषेक हुआ था वो सोलह सौ चौहत्तर में हुआ था। इकतालीस का डी ऑप्शन राइट आंसर है हो जाएगा।
बयालीसवां प्रश्न आ जाता है कि अठारह सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो कौन था? तो अठारह सत्तावन क्रांति के समय भारत का जो गवर्नर जनरल था वो लॉर्ड कैनिंग था, यानी बयालीस का बी ऑप्शन राइट आंसर है, हो जाएगा। तैतालीसवां प्रश्न आ जाता है आपके सामने और ये अंतिम प्रश्न है आज के इस सेट का कि अठारह सत्तावन क्रांति को बर्बरता तथा सभ्यता के बीच का युद्ध किसने कहा था? बताइए किसके द्वारा कहा गया था? तो बर्बरता तथा सभ्यता के बीच का युद्ध ये टी आर होम्स ने कहा था, यानी तैतालीस का ई ऑप्शन राइट आंसर है, हो जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी, तो वीडियो को आप लोगों ने लाइक जरूर कर रखा होगा, नहीं कर रखा होगा तो आप लोग अब कर दीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते पर अपने एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।